RASA International School की तरफ से आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है।
प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ विषय संस्कृत पाठ दो महात्मा बुद्ध का अध्ययन करेंगे, जो कि आपकी पृष्ठ संख्या दस पर अंकित है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। कपिलवस्तु नाम नगरे शुद्धोधनो नाम नृपः आसीत्। कपिलवस्तु नाम के नगर में शुद्धोधन नाम का एक राजा था। तस्य एकः पुत्र आसीत्। उसका एक पुत्र था। तस्य विमाता गोमती तम पालयत। उसे उसकी माँ, उसकी मौसी माँ उसे भी हम कह सकते हैं, सौतेली माँ, लेकिन वो उसकी मौसी भी थी, वो गोमती माँ थी। उन्होंने उनका पालन पोषण किया था। परिवारस्य जनाः तम स्नेहें सिद्धार्थम कथयन्ति स्मः। परिवार के लोग उसे प्यार से सिद्धार्थ कहते थे। क्या कहते थे? सिद्धार्थ कहते थे। एकदा एक वृद्ध ऋषि राजप्रसाद आगच्छत। एक बार एक वृद्ध ऋषि राजमहल में आया। सह बालकम दृष्ट्वा अवदत्। उसने उस बालक को देख करके वह बोला, भो नृप, हे राजन, एषः बालक संसारम त्यक्त्वा संन्यासी भविष्यति। उन्होंने कहा कि यह बच्चा संसार त्याग कर संन्यासी हो जाएगा। क्या कहा उन्होंने कि ये संसार को त्याग देगा और ये वैरागी हो जाएगा, संन्यासी बन जाएगा। एतत् श्रुत्वा शुद्धोधन चिंतित अभवत्। ऐसा सुनकर के जो शुद्धोधन है वह चिंतित हो जाता है। सः एव विधान उपायान अकरोत् यै सिद्धार्थस्य हृदय संसारस्य प्रति अनुरागः भवेत्। वह कहता है कि यह कि उन्होंने इस प्रकार के उपाय किए जिनसे सिद्धार्थ के हृदय में संसार के प्रति प्रेम उत्पन्न हो जाए। उन्होंने ऐसे उपाय किए। शुद्धोधन तस्य विवाहमपि अकरोत्। उन्होंने शुद्धोधन का विवाह भी कर दिया। एकदा सिद्धार्थ सारथिना सह रथम आरुह्य नगरस्य सौंदर्यं दृष्ट द्रष्टुम् अगच्छत्। एक बार सिद्धार्थ सारथी के साथ रथ पर चढ़कर नगर की सुंदरता देखने के लिए गए। उनका मन हुआ कि वह नगर के भ्रमण के लिए जाएं, तो नगर की सुंदरता देखने के लिए गए। मार्गे सह एकम वृद्धम एकम रुग्णम। उन्होंने देखा कि रास्ते में एक वृद्ध, एक रोगी और एक शव को उन्होंने देखा। क्या देखा? एक मार्ग में एक वृद्धम एकम रुग्णम एकम शवम चापश्यत। उन्होंने एक वृद्ध को देखा, एक बीमार व्यक्ति को देखा और एक शव को देखा। एतान दृष्ट्वा सा सारथिम तेषाम इयम अवस्थायाम विषय उपचत। उन्होंने यह देखकर उन्होंने सारथी से उनकी इस अवस्था के विषय में पूछा। उन्होंने सारथी से पूछा कि यह क्या अवस्था है? एक वृद्ध है, एक बीमार है, एक शव है, ये क्या है? क्योंकि उनके पिता ने उन्हें महल से बाहर निकलने ही नहीं दिया था। उनको सारी सुविधाएँ महल में ही उपलब्ध करवा दी थी, जिससे कि ये वैरागी ना हो जाए और इसे ये इन सारे आरामों की क्या पड़ जाए, आदत पड़ जाए, जिससे कि यह इन आरामों को छोड़कर ना जाए। सारथी ही प्रत्यवदत वृद्धावस्था तु सर्वेषामेव भवति। सारथी ने जवाब दिया कि वृद्धावस्था तो सभी की होती है। वृद्धावस्था प्राप्य अथवा रुग्णा भूत्वा जना संसारम त्यजन्ति। उसने जवाब दिया कि वृद्धावस्था को प्राप्त होकर या रोगी होकर लोग संसार को त्याग देते हैं। तदा ते मृताः भवन्ति सब रूपेण च तिष्ठन्ति। तब वे मृत हो जाते हैं और सब रूप में रह जाते हैं। तो इस तरह से जो सारथी है उसने जीवन के वास्तविक सत्य को बताया कि किस तरह से व्यक्ति वृद्ध होता है, फिर वह रोगी होकर के और मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। तो आज हम।
तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।